So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं रेलवे के फास्ट स्टॉक्स के बारे में। यहाँ पर अगर देखा जाए तो रेलवे सेक्टर के जो शेयर्स थे उनमें हमें कंटिन्यू एक तगड़ी बढ़त हमें देखने को मिल रही है। और जो स्टॉक तीस रुपये के थे, जो स्टॉक चालीस रुपये के थे, जो सौ रुपये के थे, वो पिछले एक महीने में बीस से तीस रुपये तक की ग्रोथ कर चुके हैं गाइस। बीस से तीस रुपये तक की ग्रोथ कर चुके हैं। बट आज के दिन इन स्टॉक्स पे जो बढ़त थी उस पर यहाँ पर ब्रेक लग गया है और आज ये शेयर गिरते हुए नज़र आए हैं। सो गाइस, यहाँ पर बढ़त का कारण क्या था, यहाँ पर ये शेयर इतनी तेज़ी से क्यों बढ़ रहे हैं, उन्हें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे इन स्टॉक में आज गिरावट क्यों आई। सो गाइस, यहाँ पर इन पांच शेयर को लेकर काफ़ी कुछ बातें होंगी, तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे शेयर The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, पहले हम डिस्कस करेंगे कि इन शेयर्स में बढ़त क्यों आई। तो यहाँ पर अगर देखें तो railway stock generally gather movement before budget. तो गाइस, यहाँ पर अगर देखें railway stocks का जो यहाँ पर पास्ट है, जो यहाँ पर पिछले रिकॉर्ड भी अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पर जो ये छोटे छोटे शेयर्स है R F I R F C, R V N L और यहाँ पर कई सारे ऐसे स्टॉक है जिनमें हमें बढ़त देखने को मिलती है बजट के पहले, क्योंकि यहाँ पर कई लोगों को उम्मीद रहती है कि बजट के पहले यहाँ पर रेलवे सेक्टर के लिए कहीं ना कहीं कुछ गवर्नमेंट करेगी। क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो हमारे इंडिया में फेस्टिव सीज़न काफ़ी ज़्यादा होते हैं और यहाँ पर फेस्टिव सीज़न में ही जो रेलवे की रेलवे का जो बिज़नेस है और रेलवे का जो यहाँ पर पैसा है वही बनता है, और इसीलिए गवर्नमेंट कुछ ना कुछ यहाँ पर बजट इनके लिए अलग से निकालता ही है, क्योंकि इनमें और डेवलपमेंट किया जाए और कोचेस बढ़ाए जाए और यहाँ पर कई सारे जो ट्रैक्स हैं उन्हें बनाया जाता है, रीडेवलप किया जाता है। तो ऐसे बजट यहाँ पर आता है सामने, कई बड़ी कंपनियों को यहाँ पर प्रोजेक्ट मिलते हैं, जैसे irfc हो गई, rvnl हो गया, तो ऐसी कंपनियों को यहाँ पर बज, बजट में इनका हिस्सा दिया जाता है, जिनकी वजह से इन शेयर्स में हमें बढ़त देखने को मिली। और गाइस, यहाँ पर अगर देखें जो rvnl जैसे स्टॉक है, जो irfc जैसे स्टॉक है, उनमें यहाँ कर यहाँ पर जो टारगेट है बयालीस से नब्बे रुपये तक के है गाइस। बयालीस से नब्बे रुपये के टारगेट यहाँ पर बिल्कुल मिल सकते हैं, जो यहाँ पर vice president and head research है जो शेयर इंडिया के, जिनका नाम है रवि सिंह, उन्होंने ये कहा है कि यहाँ पर इनमें बढ़त देखने को हमें मिल सकती है आने वाले टाइम में। और बिल्कुल गाइस, यहाँ पर जो पांच शेयर है उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जो पहला शेयर होगा हमारा वो है irfc। irfc में अगर आप देखोगे तो बिल्कुल इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन, यहाँ पर अगर देखें thirty two point seventy five rupees तक यहाँ पर स्टॉक में आज क्लोजिंग दी है।
दो रुपये पचपन पैसे तक आज गिरावट हमें देखने को मिली है एक बढ़त के बाद। यहाँ पर आप देखो एक तगड़ी बढ़त आई, फिर यहाँ से एक फॉल देखने को हमें मिला। बट गाइस यहाँ पर फॉल आ रहा है, यहाँ पर कोई भी इसके लिए बुरी खबर नहीं है जिसकी वजह से यहाँ पर गिरावट है। पिछले एक महीने में शेयर ऑलरेडी दस रुपये बीस पैसे तक की बढ़त बता चुका है forty five point twenty three percent के हिसाब से। और वही अगर देखें तो अभी इसमें गिरावट है, यानी यहाँ पर हुई है एक प्रॉफिट बुकिंग। कोई भी यहाँ पर बुरी खबर नहीं है, प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर आना स्टार्ट हो गई है, क्योंकि एक बढ़त के बाद लोगों को लगता है कि ये ज़्यादा ओवर कर गया, ओवर वैल्यूड हो गया, इसके बाद लोग यहाँ पर बिकवाली स्टार्ट कर देंगे। तो बिल्कुल यहाँ पर पैंतीस रुपये के लेवल से बिकवाली आना स्टार्ट हुई है, तो यहाँ पर एक पुश भी आ सकता है, जैसे हमने बोला कि यहाँ पर फोर्टी रुपीज़ तक ये टारगेट अचीव कर सकता है बिल्कुल। और गाइस यहाँ पर लेवल भी आप अगर देखे होंगे तो हमने बीस रुपये के लेवल पे कहा था बाय करने के लिए, क्योंकि हमें एक पैटर्न यहाँ पर मिला था। उसके बाद कंटिन्यूसली ऊपर की ओर गया था और जिन तीन जगहों पे से यहाँ पर रिजेक्शन मिला था, बिल्कुल ये थ्री रिजेक्शन पॉइंट्स थे, उन्हें भी ये ब्रेक करने के बाद आप देख सकते हो कितना बड़ा जंप हमें देखने को मिला। बट गाइस यहाँ पर कभी ना कभी ये सस्टेन करने आएगा। यहाँ पर जिस तरीके से बढ़ता है उसी तरीके से सस्टेन करेगा twenty six point thirty five rupees के अराउंड। यहाँ पर ये बात तो कंफर्म हो गई है, क्योंकि यहाँ पर गाइस कोई भी स्टॉक कुछ इस तरीके से नहीं बढ़ सकता। एक टाइम के बाद वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आती है, फिर सस्टेन करके ही उसे ऊपर की ओर जाना रहता है, एक पुल बैक जरूरी है। और वही अगर देखें rvnl की अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्टॉक 74.10 रुपीज़ के अराउंड इसने आज क्लोजिंग दी, 3.85 रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर गिरावट नजर आई 4.94% के हिसाब से। वही अगर देखें पिछले वन मंथ में, लास्ट वन मंथ में तगड़ी बढ़त देखने को मिली। यहाँ पर देखें 33.90 रुपीज़ तक ये शेयर बढ़ा है 84.33% के हिसाब से। और यहाँ पर अगर देखें पिछले सिक्स मंथ में, यहाँ पर सिर्फ एक महीने में ये तैंतीस रुपये बढ़ा है और पिछले छः महीनों में चालीस रुपये, यानी इस, इस महीने यहाँ पर अगर देखें तो एक ही महीना पिछले छः महीने लग गए, पिछले पाँच महीनों में सिर्फ सात रुपये ये शेयर ग्रोथ हुआ। बट उसके बाद यहाँ पर जो ये अभी का महीना चल रहा है इसी में इसने लगभग यहाँ पर थर्टी थ्री रुपीज़ तक की ग्रोथ बता दी है। इसी से पता चल जाता है कि बजट के पहले बिल्कुल एक बढ़त देखने को हमें मिलती है और छः महीने में चालीस रुपये का रिटर्न दिया है और एक महीने में तैंतीस रुपये का, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो। यहाँ पर भी कुछ उसी तरीके का पैटर्न बना, इस पर्टिकुलर लेवल से एक बिल्कुल एक शानदार लेवल ब्रेक हुआ, यहाँ पर ब्रेक हुआ था, उसके बाद ही बढ़त देखने को हमें मिल गई है। आ, बिल्कुल seventy four to eighty rupees तक ये ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है, बट कहीं ना कहीं ये नीचे की ओर आने की पूरी कोशिश करेगा। कुछ पैटर्न्स यहाँ पर क्रिएट हो गए ही हो गए। सो गाइस यहाँ पर अगर देखें रेलवे से रिलेटेड ही ये शेयर है ircon लिमिटेड, और यहाँ पर इंटरनेशनल लिमिटेड अभी अभी बिल्कुल लाइमलाइट में आ रहा है, काफ़ी लोगों को ये अट्रैक्ट कर रहा है। Fifty eight point fifty rupees के अराउंड का ये शेयर है, वन पॉइंट फोर्टी रुपीज़ के अराउंड की यहाँ पर गिरावट देखने को मिली two point thirty four percent के हिसाब से। और यहाँ पर अगर आप देखोगे पिछले एक महीने में स्टॉक चौदह रुपये चालीस पैसे तक का रिटर्न दे चुका है, thirty two point sixty five percent के हिसाब से बिल्कुल नीचे आता है, ऊपर जाता है नीचे, बिल्कुल पुल बैक लेते लेते ये शेयर काफ़ी ऊपर तक आ गया है गाइस। और वही अगर देखें शानदार पैटर्न्स क्रिएट हो रहे थे, यहाँ पर मैंने इन पैटर्न्स के बारे में आपके साथ यहाँ पर डिस्कस भी किया था। यहाँ पर बिल्कुल रिजेक्शंस पॉइंट थे, सपोर्ट पॉइंट थे, ब्रेकआउट मिला और यहाँ पर जब सस्टेन करने आता है फिफ्टी रुपीज़ के अक्रॉस तो यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए मिल जाएगी। बिल्कुल ही शानदार शेयर साबित हो सकता है। सो गाइस, अब जो स्टॉक हमारा होने वाला है वो है railtel. railtel यहाँ पर अगर देखिए railtel corporation of India limited, यहाँ पर बिल्कुल railtel की अगर बात की जाए thirty one hundred and thirty five point ninety rupees के अराउंड का ये शेयर है। तीन रुपये तक की गिरावट आज नजर आई है। टू पॉइंट सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से स्टॉक हमें आज गिरता हुआ नजर आया है गाइस। वही अगर बात करें तो स्टॉक में पिछले एक महीने में हमें गिरावट देखने को मिली है। गिरावट नहीं, सॉरी गाइस, बढ़त देखने को हमें मिली है twenty one point twenty five rupees के अराउंड। बिल्कुल एटीन पॉइंट फिफ्टी और थ्री परसेंट के हिसाब से एक ग्रोथ हमें पिछले एक महीने में देखने को मिली है। बिल्कुल तगड़ी ग्रोथ हमें देखने को मिली है गाइस। और वही अगर बात करें यहाँ पर पैटर्न हम पहले भी इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। इस स्टॉक को लेकर हम पहले से ही पॉजिटिव था क्योंकि यहाँ पर एक falling wedge type pattern create हो रहा था। यहाँ पर ब्रेक डाउन था, यहाँ पर यहाँ पर रिजेक्शंस थे और यहाँ पर बिल्कुल सपोर्ट था। बिल्कुल हम वेट कर रहे थे ब्रेकआउट का, ब्रेकआउट हमें मिला भी और बिल्कुल आप देख सकते हो शानदार मोमेंटम उसके बाद आना स्टार्ट हो गया। इसमें टारगेट की बात करें तो 200 के अक्रॉस भी आप टारगेट रख सकते हो एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे। सो गाइस, अब बात करेंगे हमारे और रेलवे से ही रिलेटेड एक स्टॉक के बारे में, टीटागढ़ वैगन्स लिमिटेड, आपने नाम सुना होगा। यहाँ पे जो रेलवे के कोचेस बनते हैं, जो यहाँ पर जो भी आ, आ, मेटल का काम होता है यही करता है। कई बड़ी कंपनियों के ऑलरेडी ये प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है, कई बड़ी फॉरेन कंपनियों के प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है। बिल्कुल एक इंडियन कंपनी है, one hundred and eighty two point forty five rupees के अराउंड ये उसने आज क्लोजिंग दी। आज इसमें ज़्यादा गिरावट नहीं आई, बट इसने हमें हमने इस स्टॉक को एड इसीलिए किया है क्योंकि इसी ग्रोथ के साथ जो ये ग्रोथ हमें देखने को मिली इन शेयर्स में, उसीलिए हमने इसमें भी हमें ग्रोथ देखने को मिली। लगभग एक महीने में ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ तक बढ़ा है, 16.62% के हिसाब से बिल्कुल एक क्वालिटी स्टॉक है। इसमें आने वाले टाइम में और बड़ी बढ़त देखने को मिल सकती है गाइस, क्योंकि यहाँ पर एक तगड़ा पैटर्न क्रिएट हो रहा है जिसे हम एक बुलिश पैटर्न कहते हैं। इस पैटर्न का नाम अगर मैं कहूँ तो ये पैटर्न है पॉल एंड फ्लैग टाइप पैटर्न। और बिल्कुल गाइस ब्रेकआउट अगर मिलता है तो यहाँ पर 200 का जो टारगेट है इजी तरीके से अचीव होने वाला है टीटागढ़ वैगन्स में। यहाँ पर बिल्कुल जब ये नीचे ट्रेड करा था, मैंने इस पर्टिकुलर लेवल पे भी आपके साथ आपके साथ डिस्कस किया था, इस पैटर्न को मैंने डिस्कस किया था कि इस लेवल पे आप इसे खरीद सकते हो, इस लेवल पे आप खरीद सकते हो। बिल्कुल इसके बाद जो तगड़ी बढ़त इस शेयर ने बताई है ना गाइस, काफ़ी दमदार। तो बिल्कुल आप इन शेयर्स पे यहाँ पर आप फोकस कर सकते हो। जो बढ़त का कारण था मैंने आपके साथ डिस्कस किया और काफ़ी कुछ जो आने वाले टाइम में क्या हो सकता है वो भी हमने बताया। तो वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कोई भी इन्वेस्टमेंट अपना खुद के एनालिसिस के साथ ही करना। Thank you.